Hello kids, welcome to Learnify School. आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास थ्री की इंग्लिश टेक्स्ट बुक का चैप्टर एट, जिसका नाम है thank God, मतलब कि भगवान का शुक्र है। जब हम thank God कहते हैं तो इसका मतलब है कि हम खुश हैं कि कुछ बुरा नहीं हुआ। उदाहरण के लिए, अगर आप लगभग अपनी स्कूल बस चुकने ही वाले थे लेकिन नहीं चुके, तो आप कहेंगे thank God, मैं स्कूल बस नहीं चुका। इसी तरह अगर कोई दुर्घटना हुई हो लेकिन कोई घायल न हुआ हो, तो आप कहेंगे thank God, कोई घायल नहीं हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं और चैप्टर को समझते हैं। Once upon a time, there was a farmer who liked fruits. एक बार की बात है, एक किसान था जिसे फल बहुत पसंद थे। So, he decided to grow fruits on his land. इसलिए उसने अपनी जमीन पर फल उगाने का फैसला किया। ग्रो का मतलब होता है उगाना। He worked hard to grow a variety of fruits. उसने कई प्रकार के फलों को उगाने के लिए कड़ी मेहनत की। With hard work and care, the trees grew well. कड़ी मेहनत और देखभाल के साथ पेड़ अच्छे से बढ़े। He took special care to grow grapes and watermelons in a small corner of his farm. उसने अपने खेत के एक छोटे कोने में अंगूर और तरबूज उगाने के लिए विशेष देखभाल की। When the fruits were all ripe and ready to be eaten. जब फल सभी पक गए और खाने के लिए तैयार हो गए। The farmer decided to gift the best fruit to the king. तो किसान ने राजा को सबसे अच्छा फल देने का फैसला किया। Then his wife said. फिर उसकी पत्नी ने कहा, This year, the best fruits on our farm are the watermelons and the grapes. इस साल हमारे खेत में सबसे अच्छे फल तरबूज और अंगूर हैं। The farmer thought about it and said. किसान ने इसके बारे में सोचा और कहा, Since it is a long journey to the palace, I shall take the grapes as watermelons are too heavy. क्योंकि महल तक का सफर लंबा है, मैं अंगूर ले जाऊंगा क्योंकि तरबूज बहुत भारी है। जर्नी का मतलब होता है सफर। So, he put bunches of grapes in a basket and walked to the king's palace. इसलिए उसने अंगूर के गुच्छों को एक टोकरी में रखा और राजा के महल की ओर चल दिया। The farmer reached the palace. किसान महल पहुंचा। He told the palace guard that he had brought a gift for the king. उसने महल के पहरेदार से कहा कि वह राजा के लिए एक उपहार लाया है।
गार्ड का मतलब होता है पहरेदार। The palace guard then took him to the royal garden. फिर महल का पहरेदार उसे शाही बगीचे में ले गया। रॉयल का मतलब होता है शाही। The farmer saw the king playing with the princess. किसान ने राजा को राजकुमारी के साथ खेलते हुए देखा। So, he quietly kept the basket full of grapes in front of him and sat down. इसलिए उसने चुपचाप अंगूरों से भरी टोकरी उसके सामने रख दी और बैठ गया। केप्ट का मतलब होता है रखा। फ्रंट का मतलब होता है सामने। When the king sat down to rest. जब राजा आराम करने के लिए बैठ गया। The guard brought the basket of grapes to the king. तो गार्ड अंगूर की टोकरी राजा के पास ले आया। The guard pointed to the farmer and told the king that the grapes were a gift from the farmer. Guard ने किसान की ओर इशारा किया और राजा को बताया कि अंगूर किसान की तरफ से उपहार है। The king saw the farmer. राजा ने किसान को देखा। The king was still in a playful mood. राजा अभी भी खेल के मूड में था। He took a bunch of grapes from the basket. उसने टोकरी से अंगूर का एक गुच्छा लिया। He plucked out one grape and popped it into his mouth. उसने एक अंगूर तोड़ा और उसे अपने मुंह में डाल लिया। पॉप्ड का मतलब होता है उछालकर खाना। Then he plucked another grape and threw it playfully at the farmer. फिर उसने एक और अंगूर तोड़ा और उसे मजाक में किसान की ओर फेंक दिया। When the grape hit the farmer's forehead, he said, Thank God. जब अंगूर किसान के माथे पर लगा, तो उसने कहा, भगवान का शुक्र है। The king was surprised. राजा हैरान था। He threw a grape again. उसने फिर से एक अंगूर फेंका। अगेन का मतलब होता है फिर से। The farmer again said, Thank God, I am blessed. किसान ने फिर कहा, भगवान का शुक्र है, मैं भाग्यशाली हूँ। The king asked the farmer. राजा ने किसान से पूछा, Why are you thanking God when I am throwing grapes at you? जब मैं तुम्हारे ऊपर अंगूर फेंक रहा हूँ, तो तुम भगवान का शुक्र क्यों कर रहे हो? The wise farmer replied with a smile. समझदार किसान ने मुस्कान के साथ जवाब दिया। वाइज का मतलब होता है समझदार। O mighty king, I had grown the best grapes and watermelons on my farm. हे महान राजा, मैंने अपने खेत में सबसे अच्छे अंगूर और तरबूज उगाए थे। I chose the grapes to gift to you. मैंने आपके लिए अंगूर चुने।
Imagine if I had brought watermelons, indeed, God is great. सोचिए अगर मैं तरबूज लाता, सच में भगवान महान है। सो किड्स, इस कहानी में एक किसान अपने खेत के सबसे अच्छे फलों को राजा को देने का फैसला करता है। वह अंगूर चुनता है क्योंकि वे तरबूज की तुलना में ले जाने में आसान होते हैं। जब वह अंगूर राजा को देता है तो राजा मजाक में उस पर अंगूर फेंकता है। किसान हर बार अंगूर लगने पर भगवान का शुक्रिया अदा करता है क्योंकि वह सोचता है कि अगर उसने तरबूज लाया होता तो कितना दर्द होता। यह कहानी हमें जीवन की छोटी-छोटी कृपाओं के लिए आभारी रहना सिखाती है। ग्रेट जॉब किड्स, अब हमने चैप्टर को अच्छे से समझ लिया है। I hope you enjoyed this lesson. Keep practicing and see you in the next class. Bye kids.